फ्रेंड्स, आज मैं हरी मिर्च की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें फ्रेश मिर्ची लेना है। तो क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, जितनी जितनी क्वांटिटी में आप लोग को बनानी है उतनी क्वांटिटी में आप लोग ले सकते हैं। अब इसको सबसे पहले हमने क्या किया है, धोकर और सूती कपड़ों से अच्छे तरीके से पोंछ लिया है। और इन मिर्चों में हमें कट्स लगाने हैं, मतलब कि चीरा लगाना है, नहीं तो ये जब हम फ्राई करेंगे ना तो ये चेहरे पे ये उड़ के आएंगे और हमारा चेहरा जो है वो जल सकता है। तो इसी प्रकार से हमें मिर्चों में कट्स लगा लेना है। आप चक्कू की मदद से या टूथपिक की मदद से आप इसमें चीरा लगा सकते हैं। तो सारी मिर्चों को हमने चीरा लगा लिया है। देखिए ये बिल्कुल अच्छी तरीके से लास्ट तक पूरा चीरा लग चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस मिर्चों को साइड में रखेंगे और मसाले की तैयारी कर लेंगे। तो मसाले में हम ले रहे हैं एक गुली लहसुन का। लहसुन का हमने छुड़ा के एक गुली रख लिया था, इसका छिलका हमने उतार लिया था। उसके बाद हमने दो इंच इसमें अदरक का टुकड़ा लेंगे और ये एक चम्मच हम सौंफ लेंगे और एक चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। सौंफ इसमें ज़रूर ऐड करना है, इससे फ्लेवर इसका बहुत अच्छा आता है। और इसको हमें दरदरा पीसना है, इसको हमें बारीक नहीं पीसना है, बस इसको हमें दरदरा सा, जैसे हम कूटते हैं ना वैसे हमें इसको दरदरा सा पेस्ट बना लेना है। अब हम इसको ढककर साइड में रख देंगे और, और जो बेसिक मसाले इसमें यूज होते हैं वो हम मसालों को ले लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, आधी चम्मच हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधी चम्मच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसमें तीखी वाली मिर्ची हमें ऐड नहीं करना है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखी नहीं होती है। और उसके बाद हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और ये जो है ये मैगी मसाला होता है, इसको हम आधी चम्मच मैगी मसाला ऐड करेंगे। मैगी मसाला भी इसमें काफ़ी फ्लेवर लाता है, बहुत अच्छा इसका फ्लेवर लगता है। तो इन मसालों को हम पानी डालकर थोड़ी-थोड़ी अच्छा तरीका से एक घोल तैयार कर लेंगे, क्योंकि इस तरीके से हम बनाएंगे तो बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा हमारी जो मिर्ची के रेसिपी जो बनाएंगे उसमें। उसके बाद हम इसको साइड में रखेंगे और एक गैस चूल्हे पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें हम तेल गरम कर लेंगे। और तेल जब अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो मिर्ची को इसमें डाल देंगे और मिर्ची को हमें इसमें फ्राई करना है। इसको हमें मिर्ची को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसका क्रंच बना रहे, बस हल्का हल्का सुनहरा सा जब ये कलर जो चेंज हो जाता है, इसके सतह पे थोड़ी थोड़ी सी सफ़ेद सफ़ेद सी चादर जैसी परत जैसी आ जाती है, तो बस हमें उतना ही इसको फ्राई करना है। और ये हमने देखिए कट लगा दिया है, तो मिर्ची जो है ये इसके छींटे नहीं आएंगे, नहीं तो ये बहुत तेल में जो है मिर्ची बहुत छटकता है और ये फट जाता है बीच से, तो हमारा जो चेहरा है वो जल सकता है, एक्सीडेंट भी हो सकती है। तो इस वजह से हमने चीरा लगा लिया था।
और इन मिर्चियों को देखिए हमने भून लिया है, कितने अच्छे तरीके से ऊपर सतह पे वाइट वाइट सी सतह चढ़ चुकी है। अब हमें इतना ही इसको फ्राई करना है, ज़्यादा हम इसको फ्राई नहीं करेंगे। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। आप लोग इसके प्लेट के ऊपर चाहो तो टिश्यू पेपर भी रख सकते हो, ताकि जितना एक्स्ट्रा ऑयल है वो उसमें टिश्यू पेपर में ऑब्जर्व हो जाए। तो इन मिर्चियों को हम निकाल लिए हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी नमक ऐड करेंगे और आधी टुकड़ी हम इसमें नींबू का ऐड करेंगे। और इस तरह से आप लोग देखिए, जब ढाबे वगैरह में खाने वाने जाते हैं तो इस तरीके से ढाबे वाले अक्सर हमें खानों के साथ ऐसी मिर्ची सर्व करते हैं, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो जब कभी हम सादी दाल चावल बनाते हैं या रोटी चपाती जब सादी कोई सब्ज़ी बनाओ तो उसके साथ इस रेसिपी को आप लोग एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगती है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप लोग खा सकते हैं दाल चावल के साथ, लेकिन हम इस तरीके से इसे नहीं खाएंगे, हम इसको कुछ और बनाएंगे। तो उसके लिए हमने जो गैस चूल्हे पे फ्राई किया था मिर्ची को तेल में, उसमें से हमने आधे तेल को निकाल लिया है, क्योंकि तेल जो था हमारा ज़्यादा था। अब उसमें ये जो पेस्ट बना के हमने बारीक बारीक अदरक लहसुन का हमने कद्दूकस करके रखा था, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इनको हम भून लेंगे। इन्हें हमें जब तक भूनना है तब तक कि इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म ना हो जाए। तो इसे हमें लगातार चलाते हुए भून लेना है। अच्छे तरीके से हमें भूनेंगे ताकि इसमें से जितना भी स्मेल है अदरक और लहसुन का कच्चापन वाला वो सारा जो है वो ख़त्म हो जाए। उसके बाद हम इसमें एक छोटी सी मीडियम साइज़ का प्याज को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था और एक टमाटर को भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था। इन सभी को हम इसमें ऐड करके और सारी चीज़ों को एक ही साथ हम भूनेंगे, इसे चलाते रहेंगे। और देखिए ये थोड़ी देर बाद, दो मिनट बाद ये अच्छे तरीके से भून चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। इसे ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है, बस हमें इतना ही ब्राउन करना है। अब हम इसमें मसालों को ऐड कर देंगे। जो मसाले को हमने घोल के रखा था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छी तरीके से पका लेंगे। इसमें हम थोड़ी सी पानी और ऐड कर दे रहे हैं कटोरे को धुल के जो हमने मसाले थे, मसाले या कोई भी चीज़ हम जब किचन में यूज करते हैं तो ज़्यादा खाने को वेस्ट नहीं करना चाहिए, नहीं तो जो खाना होता है उसमें बरकत नहीं आती है। अब इसको हम ढक कर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, जब तक कि इसका तेल जो है ऊपर सतह पे सेपरेट ना हो जाए, ऊपर ना आ जाए। और देखिए ये तेल जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से ऊपर आ चुका है, मसाले जो है हमारी बिल्कुल अच्छी तरीके से भून चुकी है। अब हम इसमें लास्ट में क्या करेंगे, एक चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके ऐड कर देंगे। इससे जो है बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप लोग के पास कसूरी मेथी नहीं है तो कड़ी पत्ता भी इसमें ऐड कर सकते हैं या धनिया पत्ती भी इसमें आप लोग ऐड कर सकते हैं।
लेकिन अगर कसूरी मेथी हो तो उससे फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आता है। ढाबे वगैरह में जो इस तरीके से मिर्ची की recipe बनती है तो उसमें कसूरी मेथी का ही ऐड किया जाता है, यूज करते हैं ढाबे वाले। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड कर देंगे और पानी को जो है अच्छे तरीके से ढक कर हम पकाएंगे। अच्छा सा इसमें उबाल आने तक इसको हम ढक कर पका लेते हैं। और पाँच मिनट बाद हमने देखिए ढक्कन हटा के देखा है, ये अच्छी तरीके से उबाल आ रहा है, बहुत अच्छा सा ये मसाले जो अच्छी तरीके से भून चुकी है। और इसके बाद हम इसमें मिर्ची को ऐड कर देंगे ताकि मिर्ची को भी हमें इसके साथ साथ पका लेना है और इसे भी हम दो मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें आधी नींबू को निचोड़ के ऐड कर देंगे। इससे जो है बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। फ्रेंड्स यकीन मानिए इस recipe को बनाने के बाद आप लोग हमेशा जब कभी भी सादी दाल चावल या कुछ भी सादी सी बनाओगे तो इस recipe को साइड डिश के रूप में आप ज़रूर ट्राई करोगे, बहुत टेस्टी लगती है, आप लोग को बहुत पसंद आएगी। और उसके बाद हमने पाँच मिनट इसे पका लिया था और पाँच मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये मिर्ची की जो recipe है इसे हम सर्व कर लेंगे। बहुत टेस्टी recipe बन के तैयार होती है फ्रेंड, आप लोग यकीन मानिए फ्रेंड्स आप लोग को बहुत पसंद आएगी। और अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को like कीजिएगा, हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा और जो बगल में घंटी का बटन होता है उसे ऑल पे ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचेगा। और मेरी वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स हमने मिर्ची की recipe को सर्व कर लिया है और इसका कलर और कितना टेम्पटेटिंग लग रहा है, कितना कलरफुल ये लग रहा है और बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, यकीन मानिए आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलते हैं।